गडल में अपका फिर से स्वागत है दोस्तों, आज हम पांच मज़ेदार और जासूसी पहीलिया सॉल करेंगे और इस वीडियो को स्पॉंसर किया है earnkoro.com ने डिस्क्रिप्शन में दिये लिंक से साइन अप कीजिए और पैसे कमाईए अभी पहली पहली से शरवात करते हैं एक ब्यूटी कॉंटेस्ट चल रहा था और उस कॉंटेस्ट में अनू जीत गई थी लेकिन कुछ देर बाद ही अनू का खून हो जाता है डिटेक्टिव वहां तहकीकाद के लिए आते हैं खून की तीन सस्पेक्ट्स थे मीना जो सेकेंड आई थी फोटोग्राफर और रजट वहां का मैनेजर डिटेक्टिव उनसे पूछते हैं कि वो खून के वग क्या कर रहे थे मीना कहती है मैं तो अपने बॉइफरेंट के साथ सेलफी ले रही थी फोटोग्राफर कहता है मैं बाकी कंटेस्टेंट की फोटो ले रहा था और रजट कहता है मैं अपनी पत्नी से फोन पे बात कर रहा था उनके पूछताच करने के बाद डिटेक्टिव को समझ आ गया कि खून किस ने किया है दोस्तों आखिर अनू का खून किस ने किया क्या आप बता सकते हैं अपना आंसर कमेंड कीजिए खून फोटोग्राफर ने किया है क्योंकि उसने जो फोटो दिखाई है उसमें अनू भी है और तब तक तो अनू मर चुकी थी तो वो उस फोटो में कैसे हो सकती है यानि वो जूट बोल रहा था अगली पहेली अभी आप इमोजी से नाम भैचाने तो इस से एक लड़के का नाम बताईए और अपना आंसर नीचे कमेंड करिए ये है टी और ये लग तो हुआ तिलग अभी इस लड़के का नाम बताईए ये है आ और ये है मू जिसे सीश भी कहते हैं तो हुआ आशीश अभी इस इमोजी से लड़के का नाम बताईए आंसर कमेंड करें ये है लग और ये है की तो हुआ लग की अगली पहिली से पहले बात करते हैं EarnKarow.com की EarnKarow पे आप Amazon, Flipkart और भी बड़ी वेबसाइट से समान बेच कर पैसे कमा सकते हैं मतलब इस वेबसाइट में बड़ी बड़ी e-commerce companies है और अगर आप वहाँ से समान अपने friends और family के साथ WhatsApp ये Facebook पे शेयर करेंगे और जैसे ही कोई कुछ खरीद लेगा तो आपको पैसे मिलेंगे मतलब आपको तो कुछ करना ही नहीं बस पहले description में दिये link से sign up करनी है जिसके लिए भी आपको पहले ही 50 रुपे मिल जाएंगे और वहाँ से फिर आप जैसे जैसे link भेज कर WhatsApp पे समान बेचोगे आपको earn करो में पैसे मिलते जाएंगे कितना simple है तो आज ही description में दिये link से sign up करिए और पैसे कमाईए अभी अगली पहीली मनन और अजै बीच पर मस्ती करने आते हैं तभी साहिल मनन को अपने साथ volleyball खेलने के लिए बुलाता है कुछ देर volleyball खेलने के बाद मनन बार में बीर पीने जाता है लेकिन वो काफी देर तक नहीं आता तो अजै उसे ढूणने जाता है तो वो देखता है कि मनन तो बीच के दूसरे तरफ मरा हुआ है थोड़ी देर में पुलिस वहां आ जाती है और तीन सस्पेक्ट्स अजै, साहिल और बार्टेंडर से पूछताज स्टार्ट कर देती है साहिल बोलता है मनन मेरे साथ वोलीवाल खेल के बीयर पीने गया था शायद बार्टेंडर ने ही कुछ किया है अजै कहता है मैं तो अकेले स्विमिंग करने गया था मुझे कुछ नहीं पता और बार्टेंडर कहता है मैं मनन को क्यूं मारूंगा साहिल वॉलीबॉल में उससे हा रहा था चायद उसने ही मनन को मारा है पुलिस जब अच्छे से जाच करती है तो समझ जाती है कि खून अखिर किस ने किया है दोस्तों क्या आप बता सकते हैं कि खून किस ने किया अपना अंसर कमेंड कीजिए खून और कोई नहीं बलकि बार्टेंडर ने किया है क्योंकि वो जूट बोल रहा था कि साहिल मनन से वॉली वॉल में हार रहा था बलकि साहिल तो मनन से जीत रहा था और चार पॉइंट्स आगे था यानि बार्टेंडर बचनी के लिए कुछ भी जूट बोल रहा था अभी अगली पहेली एक आदमी को गंजा करने में 11 रुपए लगते हैं तो 11 गंजों को गंजा करने में कितने रुपए लगेंगे? जल्दी से सोचिए और अपना आंसर कमेंट करिए वो तो 11 गंजे हैं तो उनको और गंजा कैसे करोगे? यानि एक भी रुपए नहीं लगेंगे अभी अगली पहेली इन तीनों दादियों को ध्यान से देखिए पहली वाली बुक बढ़ रही है दूसरी वाली स्वेटर बना रही है और तीसरी वाली स्मार्टफोन चला रही है क्या आप इने देखके बता सकते हैं कि इन में से कौन सी दादी भूत है? इने अच्छे से देखिए और अपना अंसर कमेंट करिए इन में ये सेकेंड वाली दादी भूत है क्योंकि उनकी जो आखे हैं वो पूरी लाल है और उनकी जो अंगुलिया है वो भी बहुत ज़ादा है और इतने अंगुलियां तो किसी इनसान की नहीं हो सकती तो यानि वही भूत है इसमें आपका क्या कहना है? जरूर से हमें कमेंट में बताएं और आपने हमारी ये वाली वीडियो नहीं देखी इसमें बहुत अच्छी पहिलिया है यहाँ क्लिक करके इसे अभी देखें और चैनल को सब्सक्राइब करें तो मिलते हैं अगले एपिसोड में तब तक के लिए धन्यवाद